अच्छी है आप सब्सक्राइब कैसे चलती है आपके पढ़ाई कैसे चलती है पढ़ते है रेग्लरली अच्छी वात है चीक है यह आपको पे नाट बूक्ने स्वार्व करना है प्राइब्लम को तो आपको पेर नाट बूक्मे है उनोग में राइट डाम करके आपको submit कराना होता है है ना उसे subject teacher एक contact number पर आप उनसे daily basis चेक कराये work है ना चीछ बात होती है हमें अपना homework daily करना चाहिए जब आप school आते हैं अभी आप daily homework करते थे है ना तो वैसे अभी भी आपको अपना जो daily का homework होता है वो daily करना होता है ठीक है अच्छी बात है अब आप सब लोग करेंगे work चाहिए ठीक है देखो आज हम अपनी EBS की class में जैसे previous lecture में हम अपना second lesson आप muscular system discuss कर रहे थे है ना जैसे क्या है muscular system is an organ system of our body muscular system क्या है हमारी body का एक organ system है जिसके अंदर 23 आरे organ मिलकर किसी specific egg function को perform करते है ठीक है clear अब देखो पिटा इसमें एक lecture हम दे चुके है इस chapter का आज हम इस chapter का second lecture end कर रहे है देखो अभी तक हमने जो अपना muscular system है उसमें क्या पढ़ा है कि muscular system किससे बनावा होता है मतावे कुछ muscular system किससे बनावागा made up of किससे बनावागा muscles muscular system किससे बनेगा muscles six चीक है number of muscles के अदर हम बाड़े के अंदर बात करें हमने बात करें हमारे बाड़े के अंदर 600 muscles present होती है balance कितनी होती है two hundred six चीक है अब muscles के function क्या क्या होते हैं क्यों present है क्या important role है इनका हमारी बाड़े के अंदर सब जो जितनी भी movement अपनी बाड़े के अंदर होते हैं चाहे हमारे वो voluntary actions है चाहे वो involuntary actions है अब voluntary and involuntary actions क्या होते हैं बताँ voluntary actions तिक अब voluntary action वो actions जो हमारे control में होते हैं वो activity हमारे body की जिनको हम control कर सकते हैं है ना जैसे walking है running है चिंदपूर है speaking है talking है है ना और laughing है smiling है ठीक है कोई भी physical activity है playing है यह ऐसी activities है इंडे जो हम control कर सकते हैं कर सकते हो ना ना यह उसा है कि आपड करंग कर रहे और आप रसौ ही निह अना control नहीं है आपका नश pagar ऐसा तो नहीं है ना तो वो एक्सेशs बोढ़ें गई या वो activities जो जिनको हम control कर सकते हैं वो होते है voluntary actions एंड साइकिंड नुके है इन वोलिएंट्री अप्टोय की हिसे होगे, बताँ जे का इसका आपोजिट है जस्ट है ना वोलिएंट्री अइन इन रहा है इन, आ इन, ई यू एन या आ हम कहां लगाते हैं नंजिस में आप पढ़ते हो's opposite word जो उशका opposite sense दे रहे आ अले ना इन वल्य्टरी मतलब justice का ऊपोर्टर साय था अपोर्टिड आयहा और फिसे वाल्यॉंट्री में हमने क्या पळा वाल्यंट्री एक्सें में हमने क्षद्ड़ा कि वो physical activities body के जो हमारे कंट्रॉल में होती हैं. जिनको हम कंट्रोल कर सकते हैं. हम चाहे जब करें. चाहे जब नहीं करें. वो होते हैं. वो होते हैं THE VOLUNTY ACCESS. इन VOLUNTY ACCESS क्या होगी है. जिनक पर हमारा Control नहीं होता हैना? कॉση आपके क्वेल सेवाफ़ेव क्ट्रोल करना हैना? थंपिन कर रहा हैं नो सब्सक्राइब को फूर को डाइजिस्ट करना है या इतिने टाइम नहीं करना है इतिना टाइम है ऐसा फिक्स नहीं है ना सो बोड़ी के अंदर कुछ activities या कुछ actions आसे होते हैं जिन पर हमारा कंट्रॉल नहीं है जो systematic हंसे चल रहे है है naturally है ना हमको बोल रहे है involuntary action clear तो देखो यह हमने बात क्योंकि क्योंकि जो हमारी muscles है है ना वह इनका actions होते हैं muscles की help से होते हैं दूसरा हमारे body के अंदर जो movement होता है हमारी body move कर दी अचाहे bonds का movement है ना हम move किसके च्रू करते हैं bonds के च्रू करते हैं but bonds individually move नहीं कर सकती जब तक उनको muscles का support ना मिले यानि कि जो muscles है वो bonds को help करते हैं move करने के लिए के लिए बच्चो तो इसकारा से muscles है वो हमारी body का important system है बनाती है ठीक है दूसरा हमारे body को physical activity करने में तो help करती है muscles और क्या करती है हमारी body का जो posture होता है यह ना shape और support को bonds में दे दिया लेकिन body का जो posture है वो कौन design करता है muscles ठीक है यह हम अपने last lecture में discuss कर चुके हैं यह बाते चाह बॉन से muscles attach होती है कौन से tissue का त्रूप बताओ यह फर्स lecture में हमने किया था कि bonds और muscles को connect करने वाले tissue का नाम क्या है जो fibrous tissue present होता है that is tendon कौन सा tissue है tendon है और second next जो हमने इक important muscles की बारे में पढ़ा था वो यह था कि जो muscles है वो pair में functioning होती है यानि कि pair में काम करती है है ना muscles का जो pair होगा उसके कि जो movement है या कोई physical activity है वो possible है अब उस pair में से जो एक muscle होती है वो contract होती है और जो दूसरी muscle होती है वो expand होती है है ना एक pair है pair का बनता है जब्सक्राइब एक साथ आते है pairing होना pair का बनता है किसको बोलते हैं pair जिसके अंदर two individuals include होते हैं है ना उसको बनता है एक pair तो जो muscles work करती है हमारे body के अंदर जो हम बोड़ते हैं तो कहीं न करकी muscles सा एक pair हमें help कराता है हमारे उस movement में और उस pair में से एक muscle contract होगी यानि कि सिक्ड़ेगी है ना और दूसरी expand होगी फैलेगी चीक है समझ आया एक्जामपल मैंने आपको बहुत अच्छा सिसका बताया था biceps and triceps कौन सी muscles होती है biceps जब हम उपनी forearm को solder की तरफ लाते हैं तो जो अपर arm की front muscles होती है वो होती है biceps और जो back muscles होती होती है triceps जब हम उसको back लेके जाते हैं तो ये contact होती है triceps ठीक है clear आज हम ले रहे है जो इस lesson तर जो next point है वो आता है types of muscles next point हों साथ है अपना आज का types of muscles अब देको हमने किस place पर muscles को classify किया इनकी function और इनकी structure के base को हमने इनका classification किया वो किस base पर किया हम muscles को किस base पर classify कर सकते हैं किस base पर हमने उनको types में divide किया इनकी structure और function के base पर हैना तो हम लिखेंगे based on structure and based on structure and function यानि कि इनका structure कैसी है इनकी हैना और इनका काम क्या है किस तरह का function ही perform कर रही है उसके base पर हम muscles को three categories में categorize करते हैं चीक है किपने types में divide करते हैं चीक first राती है अपनी skeleton muscles first कांसी है skeleton muscles अब देखो कहा प्रेजेंट होगी क्या काम होगा इनकी type के इंदर जो नाम है उसी से पता चल रहा है skeleton skeleton body किसके related है bones से किसके related होता है bones से it means क्या हुआ कि जो bones से जुड़ी हुई muscles है उनको हम क्या कोईगे skeleton muscles है ना हमने पढ़ा है ना भी कि जो bones होती है वो muscles से covered होती है तो और खौन से tissue के त्रुए जुड़ी है tendon है ना fibrous tough tissue होता है जिसके त्रुए जो bones होती है वो muscles से जुड़ी है चीक है अब scalcal muscles जहां जहां bones से muscles attached है उन muscles को हम बोलेंगे scalcal muscles चीक है bones से muscles attached है वो हमने बोला scalcal muscles अब देखो जो function होगा scalcal muscles का वो क्या होगा कि जब हम दोड रहे है कोई भी चल रहे है ना जैसे facial muscles अपने face के bones है उन से attached muscles वो help करती है हमें speak करने में smile करने में food को chew करने में है ना clear इसी तरह जो हमारी leg की muscles है वो हमें walk करने में jump करने में help करती है है ना चीक है अपनी hand की muscles है वो बहुत सारे हमारे हैं से काम होगे है जिनको कर रहे हैं सारे काम जीजो भी हम अपने हाटों से कर रहे हैं उसके लिए arm muscles helpful है ठीक है समझ आगया I hope आगया अब देखो skeleton muscles जो होती है को इस type का function करेंगी कौन सा action करेंगी volume कौन सा volume क्यों इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं देखो खाने खा रहे हैं जबा रहे हैं मर्चे चाहे चप चप रहे हैं हम रोग भी सकते हैं उसको बीचि में कर सकते हैं ना control हम रोग कर रहे हैं हमारा रुपने का मन क्या तो हम स्टॉक हो जाएंगी Second type of muscles अपने आता है that is smooth muscles. कौन सा है? Smooth muscles. अब देखो ये कहा present होंगी body के अंगर? Smooth muscles हमारी body में. कहा present होंगी? वो हम बात करते हैं. जितने भी अपने internal organs है. Like digestive system है. हमारा brain है. हमारी kidneys है. है ना? और lungs है. और जो integral organs है. हमारे जो delicate organs है. उनके अंदर present होता है. कौन से? Smooth muscles. चीखिया? उनकी जो inner surface होती है. ये उनको smooth करती है. हम example ले. digestive system की muscles का. तो जो digestive system के अंदर present muscles होती है. वो इसो various में present हो चाहे. वो stomach में present हो चाहे. वो intestine में present हो. तो उनका काम क्या होता है? कि food को churn करना, mix करना और pass through करना. है ना? उनका जो contract और expand वाला action है. उसी की help से food एक से दूसरे organ के अंदर transfer हो पाता है. ठीक है? smooth muscles. आप देखो. इससे नहीं पता चल रहा है कि आपका control है digestive system के function नहीं, action है उस पर? नहीं ना. तो smooth muscles जो होती है वो किस type के action के लिए responsible होती है? वो होती है involuntary actions के लिए क्यों? क्योंकि जो internal organs के अंदर जो muscles functioning है उन पर हमारा control नहीं है ना? वो automatically set है अपने आप से अपना काम कर रहे हैं उनको हम control नहीं कर सकते. clear? समझ आई? क्योंकि दो type muscles के कौन से में? स्कैकल muscles जो बॉन से attach होती है smoothest muscles जो हमारी internal organs पर present होती है ठीक है? अब जो third type of muscle है वो एक specific type of muscle है ना? third type जो है वो कौन सा है? cardiac muscles. third is cardiac muscles. आप एको cardiac, cardio जो word होता है वो heart के लिए use होता है. cardio word किस के लिए refer होता है? heart. आपको यह पता होना जी? cardio word किसके लिए refer हुआ? heart के लिए. अब हम पता सकते हैं देको अब हमें इसका meaning पता चलिए ना? cardio word किसके लिए है? heart के लिए तो हम idea कर सकते कि cardiac muscles नहां present होगी heart के अंदर है ना? heart के सिकनी में muscles होती है वो कौन सी है? cardiac muscles अच्छा मैंने अब इसके base कर देखो अब हमें अगर यह पता चल जाता है ना कि body के कौन से part में किस type के muscle present है? तो हम उनका जो action है उनका जो function है वो भी बता सकते हैं कि वो एक voluntary action का हिस्ता है या फिर एक involuntary action का हिस्ता है अब बात आई heart की है है ना heart पर आपका control है जब आप सोते हो कि आपका heart है वो थंपिंग करने बन कर ज़ता रटो pump करने बन कर ज़ता है, नहीं ना continue processing में है ना जब तक हम alive है जब तक continue processing में है काम कर रहा है अब अपना हम चाहेँ resting position पर है, चाहे रहा हम empty position पर है हार्ट जो है अपना काम कर रहा है, यानिकि इस पर हमारा कंट्रोल नहीं है इसकी काम कर, वो अपना काम automatically self-control से कर रहा है, ना, तो जो काडियन मसल्च सुथी है, प्रेजेंच जो कामा होज़े इस हार्ट में, हार्ट की जो मसल्च से हो काडियन मसल्च है, और इनका जो एक्स समझ आया, समझ आया बच्यों, जो इनको हम involuntary muscles भी बोल सकते हैं, तो इस तरह सा smooth muscles और cardiac muscles होती है, involuntary muscles, और only जो scatter muscles होती है, वो होती है involuntary, उन पर हम control कर सकते हैं, चीक है, scatter में इतना ही है, I hope आपको complete muscular system का समझ आगया होगा, किस तरह से, किस base पर हम muscles को classify कर रहे हैं, उनकी structure और उनके function के base को, ये भी आपको ध्यान रखना है, और 3 type कौन-कौन से है muscles के, scatter muscles, smooth muscles and cardiac muscles, clear? I hope clear होगे होगा, चीक है, good, next lecture में हम पना next, जो system है, हो start करेंगे, तब तक करेंगे, thank you, have a good day.